शर्म और लाज औरत का गहना होता है, ऐसा लोग मानते हैं। ऐसा कहते हैं कि औरतों को तहजीब में रहना चाहिए। औरतों से उम्मीद की जाती है कि वो पल्लू में रहे, थोड़ा सही से रहे। और बात अगर स्पेशली बिहार की करें तो यहाँ पर आज भी एक लड़की को उसके संस्कार से जज किया जाता है। पर बात यहाँ ये आती है कि संस्कार में और पल्लू में रहकर फायदा भी कहाँ है। यहाँ तो आज भी एक औरत को दहेज के लिए पीटा जाता है और सेक्स रैकेट चलाया जाता है। नमस्कार, स्वागत है आपका Janta Junction में और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। आज हम आपको दो केस बताएंगे। पहला, जहां एक बार फिर दहेज को लेकर एक औरत को कितना कुछ सहना पड़ा है, और दूसरा, जहां एक किराए के मकान में सेक्स रैकेट चल रहा था। बिहार के गया जिले में 5 लाख रुपए नहीं देने की वजह से एक महिला को उसके ससुराल वालों ने पीट पीट कर अधमरा कर दिया। महिला का नाम गीता कुमारी है, जो कि खिसर सराय के सैदपुर डी की रहने वाली है। 2018 के मार्च में उसका विवाह शिव सुंदर नाम के एक शख्स से हुआ था। शिव सुंदर मगध कॉलोनी का रहने वाला है। जानकारी के मुताबिक शादी के दौरान ही ससुराल वालों ने 5 लाख रुपए दहेज मांगा था, लेकिन महिला के परिवार वालों ने इनकार करते हुए कहा था कि वो इसकी इतनी रकम नहीं दे पाएंगे, जिसके बाद लड़के वालों ने शादी से इनकार कर दिया था। लेकिन समाज की वजह से वो शादी के लिए राजी हो गए थे। शादी तो उन्होंने कर ली थी, लेकिन दहेज की बात वो भूले नहीं थे। वो महिला को दहेज के लिए टॉर्चर करते थे। महिला ने बताया कि दहेज के पैसों के कारण पति के साथ साथ सास मंजू देवी, जेठ सोनू कुमार, ननद पूजा कुमारी और जेठानी सोनी देवी अक्सर उससे मारपीट करते थे। इसी दौरान घर में कुछ लोगों के बीमार होने को लेकर सब लोगों ने महिला पर डायन होने का आरोप लगाया, लेकिन बात यही नहीं रुकी। इसके बाद नंदोई अशोक कुमार ने महिला के साथ बुरी नीयत से छेड़खानी की। जब महिला ने इसका विरोध किया तो पति ने दूसरी शादी करने की धमकी दी। इसी दौरान ससुराल के सभी लोगों ने महिला को बांधकर उसकी पिटाई कर दी, जिसके बाद महिला ने मायके वालों को जानकारी दी और उन्होंने उसे भर्ती करवाया। फिलहाल महिला की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी ससुराल वालों के खिलाफ कार्रवाई करने की तैयारी शुरू कर दी है। अब आते हैं दूसरे केस पर। बिहार के भागलपुर में एक किराए के मकान में सेक्स रैकेट चलाया जा रहा था। ये मामला तिलका मांझी थाना क्षेत्र के नवाब बाग कॉलोनी का है। सेक्स रैकेट के संचालक का नाम बबलू शाह है और इसमें एक महिला भी शामिल है, जो बाहर से लड़कियों से बात करती थी और यहाँ आने के लिए उन्हें तैयार करती थी। बबलू शाह उर्फ अनिल शाह नवाब बाग कॉलोनी में नौ हजार रुपए महीने पर 3 कमरे का फ्लैट किराए पर लेकर सेक्स रैकेट चला रहे थे। मकान मालिक बाहर रहता था, जिसके कारण वो आराम से सेक्स रैकेट चला पा रहे थे। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर वहां छापेमारी की। जैसे ही पुलिस ने वहां छापेमारी की तो वहां भीड़ इकट्ठा हो गई, क्योंकि वो एक पॉश कॉलोनी है और वहां वीआईपी भी रहते हैं और वहां ऐसी बात सुनकर सब चौंक गए थे। रेड में पुलिस ने संचालक बबलू शाह के अलावा 2 ग्राहकों को भी गिरफ्तार किया है और उनके साथ 2 लड़कियों को भी गिरफ्तार किया है। एक लड़की कटिहार जिले की रहने वाली है और दूसरी कोलकाता के सोनागाची की है। एक युवती 4 दिन से यहाँ थी, जबकि दूसरी मंगलवार को ही भागलपुर आई थी। पुलिस उस महिला की भी तलाश में है जो लड़कियों से बात करती थी और उन्हें यहाँ बुलाती थी। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है और इसमें और भी लोग शामिल हो सकते हैं।
फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। इसी के साथ देखते रहिए Janta Junction. हमें YouTube पे सब्सक्राइब करें, Facebook पे लाइक करें और Twitter पे फॉलो करें। और अगर आप चाहते हैं कि हम इसी तरह बेबाक अंदाज में पत्रकारिता करते रहें तो स्क्रीन पर दिख रही डिटेल्स पर डोनेशन दें। धन्यवाद।